Hello friends, welcome to our channel all exam preparation. तो फ्रेंड्स, जैसे आपको पता है कि रिसेंट में आपका BARC Work Assistant Stage 1 का रिजल्ट आया था प्री का, ठीक है फ्रेंड्स। सो उसमें आपने कट ऑफ भी देख ली थी, ठीक है। और जिन जिन का स्टेज 1 क्लियर हुआ है अब वो अब स्टेज 2 की तैयारी स्टार्ट कर दी होगी, ठीक है। सो मैं आज उसी पे ही स्टेज 2 एडवांस की स्ट्रेटेजी लेके आया हूँ और साथ ही साथ मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ बता दूंगा कि क्या कट ऑफ होगी एडवांस स्टेज 2 की एज़ पर स्टेज 1 को, स्टेज 1 को देखते हुए क्या कट ऑफ होगी या होगी होने हो, हो सकती है एडवांस स्टेज 2 की, ठीक है। और ये मेरा प्रेडिक्शन है, आप, आप अपना ओपिनियन, ये मेरा ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन भी दें कि मैं गलत हूँ या सही हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। और साथ ही साथ ये प्लीज़ ये जो video है आप पूरी वीडियो को एंड तक देखना, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और साथ ही साथ एडवांस जो है, एडवांस में क्या क्या आने वाला है और कितना क्या क्या कैसे पेपर को अटैम्प्ट करेंगे आप, ताकि आप स्टेज 2 भी क्वालिफाई कर दें। मैं आपको श्योर करता हूँ कि अगर आपने ये पूरा वीडियो देख लिया तो मैं आप गारंटी देता हूँ कि आपका ये एग्ज़ाम निकल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं सब लेके आया हूँ, अटैम्प्ट कैसे करें पेपर को, क्या कट ऑफ होगी एडवांस की, ठीक है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको एक ही बात कहूँगा, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, लाइक एंड शेयर कर दें और प्लीज़ टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, ठीक है, ताकि आपको पीडीएफ प्रोवाइड हो सके। सो चलो देखते हैं फ्रेंड्स क्या है। देखो देखो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि अभी आपका जो रिजल्ट आया था वर्क असिस्टेंट का प्री का, तो देखो आपको कट ऑफ तो पता ही है क्या गई थी जनरल की, पहले मैं आपको बता देता हूँ। 138 गई थी कट ऑफ, ईडब्ल्यूएस की 135 गई थी, ओबीसी की 134 गई थी, ठीक है, एससी की 137, एसटी की 128 और पीडब्ल्यूडी की 117। देखो फ्रेंड्स, अब आपको पता है कि अब देखो कंपटीशन कितना हाई है, हैं, इससे आपको पता लग रहा है कि 150 में से 150 आउट ऑफ 150 में से आपके 138 कट ऑफ जा रही है जनरल की। तो आप खुद सोच लो कि कितना कंपटीशन है। तो एडवांस में तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाने वाली है, ठीक है। तो पहले आपको मैंने कट ऑफ बता दी है, अब आगे देखते हैं, ये आपको कट ऑफ बता दी, ठीक है। अब देखो देखो फ्रेंड्स, अब आपको पता है कि जो वर्क असिस्टेंट का पेपर जो आप दे रहे हैं उसमें जो टोटल वैकेंसी है वो कितनी है, 74 है, ये तो आपको पता है, टोटल 74 वैकेंसी है, ठीक है। उसमें से अब आप देखो U R, E W S, O B C, U R की कितनी है वैकेंसी, 8 है, ई डब्ल्यू एस की कितनी है, 2 है, और ओ बी सी कितनी है, 62 है, ठीक है फ्रेंड्स। सो अब इससे अंदाज़ा लगा लो कि कट ऑफ, अब आप देखो कि यू आर और ई डब्ल्यू एस को तो थोड़ा हार्डवर्क करना ही पड़ेगा, करना तो सबको ही हार्डवर्क पड़ेगा, बस मैं आपको बता रहा हूँ कि you are E W S को लगभग आ, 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 अच्छा स्कोर करना ही पड़ेगा, तभी वो पेपर क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं आपको बताता हूँ सबके लिए कि कैसे पेपर को अटैम्प्ट करेंगे और सब बताऊँगा आपको, ठीक है। आपको बस एक बता दिया कि कितनी वैकेंसी है और आ, कि कितना कंपटीशन होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, और देखो फ्रेंड्स ये भी कंडीशन है कि अब ये तो आपको पता ही है, मैं बताऊंगा जल्दी से ओवर भी दे देता हूँ कि तीन मार्क्स आपको मिलेगा, ठीक है, और गलत होने पर एक मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा। अगर अगर मान लो दोनों का स्कोर टाई हो गया है तो ये आपको पता ही है, आप पढ़ लेना। मैं आपको ऊपर से बता देता हूँ कि अगर दोनों का स्कोर टाई हो गया तो क्या होगा, जैसे दो कैंडिडेट है उनका स्कोर टाई हो गया तो उस केस में क्या होगा कि जो कैंडिडेट है जिनके मार्क्स, जिनके जो नेगेटिव मार्क्स है वो कम होंगे, जिनके जो नेगेटिव मार्क्स है वो कम होंगे स्टेज टू में, तो वो उसको प्रेसिडेंस दी जाएगी पहले, ठीक है, उसको हायर मेरिट लिस्ट में रखे जाएंगे, समझ गए। जैसे दो जने, दो कैंडिडेट हैं, उनमें से किसी एक का जो है मार्क्स टाई हो गए दोनों के हैं, और जो नेगेटिव मार्क्स है वो जिसके जो कम होंगे, कम जो नेगेटिव करेगा तो उसको हायर प्ले, प्ले मेरिट लिस्ट में रखा जाएगा। सो आप जब भी पेपर अटैम्प्ट करना तो आप इस चीज़ का ज़रूर याद रखना कि आप नेगेटिव मार्किंग कम से कम करें, नेगेटिव कम, कम से कम ही करें, ठीक है। जो भी क्वेश्चन करें वो परफेक्ट हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ करें, ठीक है। और बाकी जी या पढ़ लेना कि जब अगर ये कंडीशन भी टाई हो गई तो दूसरे में क्या होगा, जो हायर मार्क्स है स्टेज वन में, ठीक है, फिर स्टेज वन, अब जैसे इसमें आपको पता है कि स्टेज वन के मार्क्स तो देखे जाएंगे नहीं, ये तो आपको पता है, जो होगा स्टेज टू में ही होगा, है। बहुत ये कंडीशन तो जब टाई की, जब ये कंडीशन तब अराइज होगी जब टाई होगा, ठीक है। तो ये आप पढ़ लेना, ठीक है, जो मैंने लिखा हुआ है, जो उसमें लिखा हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। हम आगे देखते हैं जो मेन पार्ट है। देखो friends, how to attempt paper, how to attempt paper. देखो फ्रेंड्स जल्दी से ओवरव्यू दे देता हूँ और फिर आपको बताऊँ क्या क्या करना है आपको। देखो आपको पता है कि नंबर क्वेश्चन मैथमेटिक्स के पंद्रह आएंगे, साइंस के पंद्रह आएंगे, जनरल अवेयरनेस के दस आएंगे और बेसिक इंग्लिश के भी दस आएंगे। और मार्क्स कितने होंगे इसके, तीन तीन मार्क्स का है तो पंद्रह मार्क्स का है, अगर मैथमेटिक्स के पंद्रह क्वेश्चन है तो फोर्टी फाइव मार्क्स का होगा, साइंस भी फोर्टी फाइव मार्क्स का, जनरल अवेयरनेस भी थर्टी मार्क्स का और बेसिक इंग्लिश भी थर्टी मार्क्स का, ठीक है। अब देखो टोटल वन फिफ्टी मार्क्स का होगा और ड्यूरेशन आपका टू आवर्स होगा और नेगेटिव मार्किंग वन, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखो अब मैं आपको बताता हूँ कि स्टेज टू अगर प्रिपरेशन आप कर रहे हो, स्टार्ट कर दी होगी आपने, और ठीक है, तो वो कितने कितने अटैम्प्ट करने हैं। देखो फ्रेंड्स, देखो मैथमेटिक्स है, टोटल पंद्रह क्वेश्चन होते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, अब ये तो मुझे, ये तो आपको पता ही है, ठीक है, कि जिन्होंने भी स्टेज वन क्लियर किया है, जिन्होंने भी स्टेज वन क्लियर किया है वो स्टेज टू में आ गए हैं। और वो आपको पता है कि जिनका भी स्टेज टू में क्लियर हुआ है तो वो क्रीमी, क्रीमी बच्चे हैं, क्रीमी लेयर के बच्चे हैं, मतलब जो उनका भी हुआ है स्टेज में तो वो सब, मतलब उनको ये सब तो आते हो गए, मैथमेटिक्स हो गया, साइंस हो गया, जनरल जनरल अवेयरनेस हो गया, तो उनको इसका मतलब ये तीन पोर्शन तो उनका आता होगा। अब जो बेसिक इंग्लिश है वो नया एडिट हुआ है, बेसिक इंग्लिश है वो नया एडिट हुआ है, वो स्टेज वन में तो था ही नहीं, तो यहाँ पे ये डोमिनेट करेगा, ठीक है। तो इसमें थोड़ा डिपेंड करेगा पेपर बेसिक इंग्लिश पे भी, क्योंकि बेसिक इंग्लिश में सबके लिए नहीं होगा, थोड़ा उनको सबको पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। जो बाकी तीन को छोड़ के, बाकी तीन को तो आप आपने अगर पेपर क्लियर किया है तो ये तीन तो आपको आते होंगे, ठीक है। अब मैं आपको अटैम्प्ट बता दूँ कैसे करने हैं। देखो देखो बेसिकली क्या है कि जनरल और ईडब्ल्यूएस है कैटेगरी है, उनको तो मैं आपको रेड रेड में आपको बताया ना, रेड रेड ये आपको इतने अटैम्प्ट करने पड़ेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि आपको पता है कट ऑफ बहुत ज़्यादा जा रही है। तो मैथमेटिक्स में आपको लगभग out fifteen out of fifteen attempt करने ही पड़ेंगे क्वेश्चन, पंद्रह में से पंद्रह। साइंस में आप देख लो कि आप जरूरी नहीं है कि आप पूरे में से पूरे करो, वो मुश्किल ही होता है, क्योंकि साइंस के क्वेश्चन तो कहीं से भी कुछ भी आ सकता है, इसलिए मैंने थर्टीन टू फोर्टीन रखा है, तो भी आपको फोर्टीन तो अटैम्प्ट करनी पड़ेंगे, ठीक है। और जनरल अवेयरनेस की बात करूँ तो दस में से आठ या नौ के बीच में, और बेसिक इंग्लिश को नौ से दस में, क्योंकि बेसिक इंग्लिश में लगभग कोई सब पूरे भी कर सकते हैं, दस में से दस कोई नौ कर सकता है। बस साइंस और जीए है, इसमें थोड़ा कंपटीशन रहता है, क्यों? क्योंकि इसमें हंड्रेड परसेंट नहीं है, कहीं से भी कुछ भी आ सकता है, ठीक है, अगर अपना पूरा पढ़ भी लें। तो मैं ये बेसिकली जो रेड रेड आपको दिख रहे हैं ना फ्रेंड्स, ये जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए, ठीक है। अब ओवरऑल मैं आपको बताता हूँ कि क्वेश्चन आपको कितने करने हैं। फिफ्टी क्वेश्चन में से फोर्टी फोर से फोर्टी एट क्वेश्चन के बीच में अटैम्प्ट करने हैं, और उसमें से जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों को उसमें लगभग आपको फोर्टी एट क्वेश्चन तो आपको करने ही पड़ेंगे with hundred percent accuracy friends. अब आपको कैसा लगे कि जैसा भी लगे, मैं आपको ये ट्रूथ बता रहा हूँ, क्योंकि आप खुद सोचो कि जब वन फिफ्टी में से वन थर्टी कट ऑफ जा सकती है, जब वन फिफ्टी में से वन थर्टी एट कट ऑफ जा सकती है, तो इसका मतलब ये है कि फ्रेंड्स एडवांस में भी बहुत ज़्यादा कट ऑफ जाने वाली है आपकी, ठीक है। तो आपको फोर्टी एट क्वेश्चन अटैम्प्ट करने ही पड़ेंगे किसी भी हालत में। तो आप अब कैलकुलेट करो, फोर्टी एट है इंटू तीन करोगे तो कितना हो गया वन फोर्टी फोर, तो उसका मतलब वन फोर्टी फोर आप खुद अंदाज़ा लगाओ, वन फोर्टी फोर कट ऑफ नहीं जाएगी, आप खुद सोचो वन फोर्टी फोर, ठीक है। अब देखो अभी तो ये मैं आपको प्रिडिक्शन बता रहा हूँ, अब आगे आपको फाइनली बताऊंगा, ठीक है, वो भी प्रिडिक्शन ही होगा, बट मैं आपको फाइनली बताऊंगा क्या कट ऑफ होने वाली है। अभी मैं आपको एक बेसिक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि आप पेपर को अटैम्प्ट कैसे करोगे, ठीक है फ्रेंड्स, हैं। और अब अब मिनिमम से मिनिमम बताऊँ तो फोर्टी फोर है ना, जो अदर कैटेगरीज है तो उनको फोर्टी फोर अटैम्प्ट तो करने ही पड़ेंगे, और फोर्टी फोर इंटू थ्री कितना होगा वन थर्टी टू। तो अब आपको सोचो कि एस सी एस टी की जो एस टी की थी वो कितनी कट ऑफ गई थी, one twenty eight, one twenty eight गई थी, तो कम से कम अब ये तो अंदाजा लगाओ चार और पाँच नंबर तो अब जाएगा ही जाएगा, अराउंड वन थर्टी टू, ठीक है। सो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि फोर्टी फोर से forty eight question, forty four, four के फोर्टी एट क्वेश्चन के बीच में आपको अटैम्प्ट करना ही पड़ेगा, तभी आपका ये एडवांस क्लियर होगा फ्रेंड्स। अगर मैं गलत बता रहा हूँ तो आप खुद सोचो कि आप कट ऑफ अगर स्टेज वन को देख के क्या लग रहा है आपको, कितनी जाने वाली है कट ऑफ। इसलिए मैं आपको इतना सेफर साइड में बता रहा हूँ, ये मत सोचना कि मैं ज़्यादा कि सर तो बहुत ज़्यादा कट ऑफ बता रहे हैं, ठीक है। मैं आपके लिए ये सेफर साइड के लिए बता रहा हूँ, इतना आपको करना पड़ेगा, ठीक है। सो बेसिक ओवरव्यू क्या दिया मैंने कि अटैम्प्ट आप कैसे करेंगे कि मैथमेटिक्स है तो जितना हो सके पंद्रह में से पंद्रह आप सही करें, साइंस के आप चौदह लगभग सही करें, जनरल अवेयरनेस हो गया तो नौ लगभग सही करें, और बेसिक इंग्लिश है तो नौ या दस के बीच में सही करें, और ज़्यादा हो सके तो पूरे भी सही कर सकते हैं तो और ही फ़ायदा आपको, ठीक है। और जो साइंस और जनरल अवेयरनेस है इसका मैंने एक दो थोड़ा इसलिए रखा है क्योंकि ज़रूरी नहीं पूरे हैं, ठीक है। तो अदर कैटेगरीज के लिए फोर्टी फोर, ठीक है, फोर्टी फोर के अराउंड और फोर्टी फोर से ऊपर भी कर सकते हैं, और जनरल के लिए तो आपको मैंडेटरी है लगभग forty seven, forty eight, forty, forty eight तक तो आपको अटैम्प्ट करने ही पड़ेंगे विद हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी फ्रेंड्स। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो ठीक है, बट आपको लगभग हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी रखनी है, ठीक है। सो अब ये सब देखते हुए फ्रेंड्स मैं वो कट ऑफ बताने जा रहा हूँ, ये मेरा प्रिडिक्शन होगा, ठीक है। जब भी आपका पेपर होगा तो आप देख लेना भाई, अगर मैं आप गलत हूँ तो आप मेरे को कमेंट करना। बस मेरा ये कोई इंटेंशन नहीं है पर डीमोटिवेट करने का कि सर ने इतनी कट ऑफ बता दी, प्रिपरेशन कैसे करें। बस हमको ट्रुथ बता रहा हूँ कि स्टेज वन को देख के क्या कट ऑफ होगी, ठीक है। तो फाइनली आपकी कट ऑफ कितनी हो सकती है स्टेज टू की, वो होगी फ्रेंड्स यू आर की 140 से 145 तक फ्रेंड्स, 140 से 145 तक फ्रेंड्स, ठीक है। और अदर कैटेगरीज आप अपना अंदाज़ा लगा लेना, नहीं ऊपर नीचे आप कर लेना जैसा भी करना है। तो मैंने फाइनली आपको ये कट ऑफ बता दी है, यू आर की इतनी जा सकती है स्टेज टू के लिए एडवांस, ठीक है फ्रेंड्स। अब ये, ये मेरा ओपिनियन है फ्रेंड्स, ये मेरे, मेरे हिसाब से प्रेडिक्शन है कि इतनी जाएगी, आप अपने हिसाब से भी कमेंट करना, ठीक है। मैं वापस बता रहा हूँ आपको कि ज़रूरी नहीं ऐसी कट ऑफ जाए, मेरे अकॉर्डिंग तो मुझे लग रहा है फ्रेंड्स। अगर आप माइनस देखो आप फ्रेंड्स, अगर मैं आपको ऐसे कह दूँ कि कट ऑफ वही जाएगी, कम जाएगी, हैं, अब आपको सोचो जैसे एडवांस, अब आप सोच रहे हो कि एडवांस पेपर है, ठीक है, तो एडवांस है तो, तो पेपर थोड़ा टफ साइड में ही होगा, ये तो आपको पता ही है। तो अब आप सोच रहे हो कि कट ऑफ कम चली जाएगी, फिर तो भी फिर भी आप फ्रेंड्स ये भी सोचो ना कि कट ऑफ क्यों कम जाएगी, क्योंकि जब 138 अगर प्री की गई है तो डेफिनेटली ये कि एडवांस में भी कट ऑफ ज़्यादा ही जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि जिन्होंने पेपर क्लियर किया है, ठीक है, उनको ये सब आता ही है, बस बेसिक इंग्लिश उनको पढ़नी है, तो उनके तो हंड्रेड परसेंट के साथ क्वेश्चन सही कर सकते हैं। आप पूरे में से पूरे तो मैं अपनी मुश्किल ही है फ्रेंड्स, आपको भी पता है कि जनरली जीके का पार्ट आ गया तो पूरे तो टाइम होने से रहे और कर रहे हैं फिर भी बढ़िया है। हैं। अब इसमें अब देखो माइनस वन तो मत ही कर लेना फ्रेंड्स, अगर मैं आपको बताऊँ कि प्लस माइनस वन, अब प्लस वन जरूर कर सकते हैं, वो भी बहुत मुश्किल है। प्लस वन अगर थोड़ी आगे थोड़ी ज़्यादा चली जाए, एक, एक दो एक नंबर तो है, बाकी आपके इसकी मिड में ही रहेगा आपकी कट ऑफ, ठीक है, वन फोर्टी से वन फोर्टी फाइव, ठीक है फ्रेंड्स। सो आप ये मत सोचना, अभी भी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। सो आप अपना ओपिनियन बताना कि आपको क्या लग रहा है कि क्या कट ऑफ जा सकती है एडवांस की, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अब इत, अब इतनी अगर आपको नंबर लाने हैं तो फ्रेंड्स मैं आपको आगे बताने जा रहा हूँ, अगर वो वीडियोस आपने कर ली तो मैं आपको श्योर दिलाता हूँ कि इंग्लिश में आपके कोई भी नंबर, एक भी नंबर नहीं कटेगा, पूरे में से पूरे आएंगे, और साथ ही जीके और जीएस में भी आपके पूरे में से पूरे आएंगे। देखो मैं आगे बताता हूँ, ठीक है। अब देखो फ्रेंड्स, ये मैम ने जो साइंस जनरल अवेयरनेस और साइंस की प्लेलिस्ट डाली हुई है, ठीक है, जिन्होंने भी ये नहीं देखी है वो जाके देखें फ्रेंड्स, ठीक है। ये most most important previous year के सारे क्वेश्चंस डाले हुए हैं इसमें, सारे कवर हैं जीए के, साइंस प्लस जीके के हैं, और आपको ये पूरे कवर कर लेना तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी साइंस में। और अगर आप अगर ये पहले आप देख लेना, फिर आप कमेंट करना कि आपको ये कैसा लग रहा है, फिर ये कंटिन्यू आप ये सीरीज़ कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और साथ ही साथ आपकी साइंस की प्लेलिस्ट भी डलवा दी, डली हुई है, तो वो भी जिन्होंने नहीं देखी है वो प्लीज़ प्लीज़ आप सारा स्टार्ट कर दें अब से आप, क्योंकि अभी टाइम भी है, अगर ये कवर हो जाएगा तो आपके लिए फ़ायदा है, ठीक है। और फिर अगर आप कमेंट करेंगे तो इस सीरीज़ के लिए तो आप आगे कंटिन्यू हो जाएगी, मैम चालू कर देगी आगे सीरीज़, ठीक है। तो ये फिजिक्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के लिए है, ठीक है, क्योंकि इसका वेटेज बहुत है, आपको पता ही है, लगभग तीस तीस मार्क्स, तो ये तब वो करना ही है, ठीक है। और साथ ही साथ इंग्लिश के लिए तो आपको पता है कि दस नंबर आपको लाने, देखो फ्रेंड्स, जैसे आपको पता है कि ये दस क्वेश्चन आएंगे तीस मार्क्स के, ठीक है। तो आपको पता है कि इंग्लिश का वेटेज भी बहुत है, ठीक है। क्योंकि अब फ्रेंड्स, अब आपको अगर नंबर आपको कट ऑफ मतलब अगर आपको लाने है वन फिफ्टी में से वन फोर्टी से वन फोर्टी के बीच में, तो आपको हर एक पार्ट को हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी साथ अटैम्प्ट करना ही पड़ेगा। ये नहीं कि मैं ये थोड़ा छोड़ देता हूँ और इस पर काम कर लेता हूँ, नहीं, सबको वर्क आपको सब पे वर्क करना पड़ेगा अगर आपको तीस मार्क्स चाहिए तो। फ्रेंड्स, ये मैं आपको मॉक ये मेरा मॉक चल ही रहा है यूडीसी के लिए, तो वो वर्क असिस्टेंट वाले भी अटैम्प्ट कर सकते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। क्योंकि आपको पता है यूडीसी और वर्क असिस्टेंट में कितना डिफरेंस है, ज़्यादा नहीं है, ऐसे के डिफरेंस है, उनके पास डिस्क्रिप्टिव पार्ट आता है और इधर डिस्क्रिप्टिव पार्ट नहीं आता, ठीक है। तो आप भी वर्क असिस्टेंट वाले प्लीज़ मैं आपको कह रहा हूँ कि ये मॉक कर लेना आप, ठीक है। और ये आप कैसा लगे आप कमेंट भी करना, ठीक है। इसमें सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एरर के डाले हुए हैं, सेनो एंटो एस सब है इसके अंदर, ठीक है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट हो गया, स्पेलिंग करेक्शन हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। सो आपको बता दिए मैंने, इतना आप कर लेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आगे आप बता देना क्या क्या आपको कंटेंट चाहिए, ठीक है। तो जब मेरी अकॉर्डिंग कट ऑफ है वो इतनी जा, जा, जाएगी आपकी, ठीक है, जब भी आपका स्टेज टू का पेपर होगा फ्रेंड्स। और मैं भी आपको बता रहा हूँ कि आप ये मत सोचना कि मेरे को आपको डीमोटिवेट करना है, मैंने आपको वही बताया जो ट्रूथ है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये मैंने आपको बता दिया कि आपको इतने से इतना अटैम्प्ट करना ही पड़ेगा 44 से 48 क्वेश्चंस के बीच में। और जनरल ईडब्ल्यूएस को तो आपको 48 क्वेश्चन तो आपको करेक्ट करने ही पड़ेंगे विद हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी, अगर आपको रेस में रहना है तो फ्रेंड्स। और वैसे भी आपको पता है कि जनरल की कट ऑफ, जनरल की जो वैकेंसी वो एट है, ठीक है, और ईडब्ल्यूएस की दो है और ओबीसी की सिक्सटी टू है। तो आप खुद देख लो कि कितना टफ कंपटीशन है और वैकेंसी सेवेंटी फोर है। तो इसके बेसिस पे ही मैं आपको कह रहा हूँ कि कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। और आप, आप खुद सोचो, अगर कम जाए तो आपको ही फ़ायदा है इसमें, अगर आप हार्ड के लिए प्रैक्टिस करोगे तो कम चलेगी तो आपको ही फ़ायदा है ना इसमें, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर कम भी जाएगी, मुझे नहीं लगता, अगर थोड़ी बहुत कम भी चलेगी तो आपको बेनिफिट है, क्योंकि आपने हायर अच्छा सोच के ही अच्छा ज़्यादा सोच के प्रिपरेशन करिए तो थोड़ा कम भी आएगा तो कोई टेंशन नहीं है। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आप स्कोर करना स्टेज टू में तो आपको फ़ायदा होगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो आई होप आपको पसंद आया होगा वीडियो, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है फ्रेंड्स। सो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, stay safe, stay home, bye bye.